हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आज हम देखेंगे हिंदी शिक्षण के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे ध्यान से देखिएगा। और एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, हिंदी शिक्षण में हिंदी शिक्षण में मेनली क्वेश्चन किस टॉपिक से रिलेटेड होता है, मेनली भाषा कौशल से पूछा जाता है। भाषा कौशल से रिलेटेड सारे क्वेश्चन होते हैं, तो इसीलिए इस टॉपिक को मैंने लिया है। यहाँ पे सारे क्वेश्चन आप देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सभी आए हुए क्वेश्चन है, डिफरेंट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो सभी को यहाँ पे मैंने कवर किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। फ्रेंड्स, आप लोग अपनी स्कोरिंग ज़रूर करिएगा, आपकी आपके कितने स्कोर होते हैं, कितना आप लोग सही कर पाते हैं एग्जाम के माहौल में पूरा ये आप लोग सॉल्व कीजिएगा जितने भी मैंने क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं। तो कितना स्कोर होता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और हमेशा की तरह लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे। आप लोग शिकायत करते हैं नोटिफिकेशन नहीं पहुँचता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। उससे पहले आप सभी को बता दें, आप सभी की लाइव क्लासेस होती हैं साढ़े आठ बजे शाम को और मॉर्निंग में सात बजे। आप लोग जरूर आया करिए, चाहे नोटिफिकेशन जाए या ना जाए, नोटिफिकेशन नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से नहीं जाता, और कभी-कभी आप जब सब्सक्राइब किए और साथ में बेल आइकन नहीं प्रेस किए होते हैं तो उस वजह से नोटिफिकेशन नहीं जाता है। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है, कौन सा है भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण? जहां पर व्यक्तियों को, विद्यार्थियों को अभिव्यक्त के भरपूर अवसर मिले। भाषा शिक्षण का मौलिक उद्देश्य भी यही होता है कि विचार अभिव्यक्ति में निपुणता प्राप्त करना, जो कि अभिव्यक्ति के अवसर के बिना संभव नहीं है। तो ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही होता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसका संबंध बोलने की कौशल के विकास से नहीं है? किसका संबंध बोलने की कौशल के विकास से नहीं है? नहीं है पूछा जा रहा है। क्वेश्चन हमेशा आप लोग ध्यान से पढ़ा करिए। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पे डी, प्रतिलिपि। इसका संबंध किसके विकास से होता है? लेखन के कौशल, लेखन कौशल के विकास से होता है। और जबकि इन सभी का संबंध किससे होता है? शुद्ध उच्चारण, सस्वर वाचन, कविता पाठ, इन सब का बोलने के कौशल के विकास से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा कौशलों में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक। तो यहाँ पे भाषा कौशलों में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? और सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देख के लग रहा होगा, तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, श्रवण। सबसे पहले श्रवण कौशल का विकास करना चाहिए।
यहाँ पे भाषा कौशलों में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? ऑप्शन हमारा सही होता है सी, श्रवण कौशल का। और भाषाई कौशल के विकास में कौन सा क्रम होता है? पहले श्रवण होता है, फिर उच्चारण होता है, फिर पठन होता है, फिर लेखन होता है। जितनी चीज़ें ये मैंने बताई बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रवण, उच्चारण, पठन, फिर लेखन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ग्रहण के कौशल के विकास के लिए अधिक उपयोगी है, यहाँ पे होगा अर्थ ग्रहण। अर्थ आपके क्वेश्चन में एक मिनट, अर्थ ग्रहण, अर्थ ग्रहण के कौशल के विकास के लिए अधिक उपयोगी है क्या? ऑप्शन हमारे यहाँ पे कौन सा सही होता है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, मौन वाचन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सस्वर वाचन में उच्चारण की शुद्धता का विकास होता है। ध्यान दीजिएगा, सस्वर वाचन में यहाँ पे इससे उच्चारण की शुद्धता का विकास होता है और मौन वाचन में अर्थग्रहण कौशल का विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। हिंदी भाषा शिक्षण की विधि है, हिंदी भाषा शिक्षण की विधि है, ऑप्शन नंबर सही होता है डी, सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा शिक्षण के उपागम है, भाषा शिक्षण के उपागम में कौन कौन से? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है सी, ए और बी दोनों। विद्यार्थियों को भाषा सिखाने हेतु सबसे पहले पाठ पढ़ाया और समझाया जाता है, फिर उसके उपरांत पाठ से संबंधित लेखन हेतु दिया जाता है। ठीक है, तो पाठ संसर्ग उपागम और रचना शिक्षण उपागम, ये हो गया क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हिंदी कौशल का उपयोग किया जाता है, सॉरी, शिक्षण कौशल का उपयोग किया जाता है कहाँ पर? कक्षा के अंदर, कक्षा के बाहर, अंदर और बाहर दोनों, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है सी, ए और बी दोनों सही होंगे, यानी कि कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर भी। शिक्षक द्वारा शिक्षण कौशल का उपयोग विद्यार्थियों के लिए कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर दोनों जगहों पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा शिक्षण का बहुभाषिक संदर्भ, इसका मतलब क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भाषा शिक्षण का बहुभाषिक संदर्भ क्या है? ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही होता है बी, एक से अधिक भाषाओं में शिक्षण सामग्री। भाषा शिक्षण का बहुभाषिक संदर्भ एक से अधिक भाषाओं में शिक्षण सामग्री है। भाषा शिक्षण में एक से अधिक भाषाओं, जो भारत में भाषा शिक्षण है एक से अधिक भाषाओं में होता है। हिंदी हुआ, संस्कृत हुआ, अंग्रेजी हुआ, इन सभी भाषाओं का शिक्षण। नेक्स्ट है, हिंदी भाषा शिक्षण के एक मुख्य उद्देश्य है। हिंदी भाषा शिक्षण के एक मुख्य उद्देश्य क्या है?
ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ए, भाषा का ज्ञान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शिक्षण में बच्चे को किसी भी भाषा का शिक्षण का एकमात्र लक्ष्य क्या होता है? बच्चों को उस भाषा का संपूर्ण व्याकरण का ज्ञान कराना, संपूर्ण भाषा के बारे में बताना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा शिक्षक के रूप में आप किस पर बल देंगे? भाषा शिक्षक के रूप में आप किस पर बल देंगे? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? विकल्प के अकॉर्डिंग ऑप्शन हमारा सही होता है डी, बच्चों को अपने अनुभव और विचार बताने के लिए उनमें उत्सुकता जगाएंगे, क्यूरियोसिटी उत्पन्न करेंगे। तो यहाँ पे उत्सुकता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अगर कोई बच्चा गलती कर रहा है तो वह क्या हो रहा है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है वो भाषा सीख रहा है। अगर कोई बच्चा गलती कर रहा है तो इसका मतलब होता है कि वो बच्चा अपनी भाषा अभी सीख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मानव और पशुओं की भाषा सीखने की क्षमता के अध्ययन संबंधी प्रयोग हुए अधिकतर किस पर हुए? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, चिंपैंजी और बानरों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन होता है किसके द्वारा? भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन होता है किसके द्वारा? ऑप्शन यहाँ पे सही होगा सी, लिखित एवं मौखिक दोनों परीक्षा के माध्यम से। दोनों परीक्षा के माध्यम से होता है। लिखित लिखित एवं मौखिक परीक्षा द्वारा विद्यार्थी की लिखने की क्षमता, भाषा का ज्ञान, व्याकरण का प्रयोग और बोलने की शैली, इन सभी का अनुमान हम आसानी से लगा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषिक सापेक्षता के संबंध में प्रचलित व्याख्या की दृष्टि से सही है, क्या सही है? ऑप्शन हमारा सही होता है कौन सा? ए, भाषा का विचारों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। भाषिक सापेक्षता के संबंध में प्रचलित सिद्धांत के अनुसार भाषा का विचारों पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही होता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लिखित भाषा में अक्षर ध्वनियों के दृश्य प्रतीक होते हैं। लिखित भाषा में अक्षर ध्वनि ध्वनियों के दृश्य प्रतीक होते हैं। सामान्यतः आकृतियों व ध्वनियों का संबंध सुस्थिर तथा सर्व यहाँ पे सार्वभौम होता है। ये क्या है? सत्य है, असत्य है, क्या है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा कौन सा सही होता है? ये पूर्णतया सत्य है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
किसी भी भाषा पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? किसी भी भाषा पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, उस भाषा का अधिकाधिक प्रयोग करना सबसे महत्वपूर्ण है। ठीक है, अधिगम में अभ्यास के नियम के द्वारा अधिकाधिक क्या होता है, उसका अभ्यास किया जाए किसी भी चीज़ का, तो यहाँ पर उस भाषा का अधिकाधिक प्रयोग करना ही ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा की कक्षा में कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य है। भाषा की कक्षा में कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य है। ऑप्शन हमारा सही होगा बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास करना। कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य क्या होगा? बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास करना। कहानियों में बच्चों में क्या होती और धारणाओं का निर्माण हो जाता है, मनोरंजन भी होता है, कुछ उनमें प्रेरणा भी जागृत होती है, लेकिन कल्पना शक्ति का विकास सबसे ज़्यादा इसमें होता है। बच्चे कल्पना करने लग जाते हैं, इमेजिन बहुत ज़्यादा। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है डी, समृद्ध भाषा वातावरण। भाषा सीखने के लिए सब लिए समृद्ध भाषिक वातावरण की सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि इसमें अभिव्यक्त के बहुत ज़्यादा अवसर उपलब्ध होते हैं जो कि अभ्यास के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंसान और जानवर की भाषा में फ़र्क है। इंसान और जानवर की भाषा में फ़र्क है। विकल्प आप लोग पढ़ लीजिए कि क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन में, किसका फ़र्क है। ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, इंसानों की भाषा को सांकेतिक ध्वनि चिन्हों संकेतों के माध्यम से निर्धारित किया गया, जबकि जानवरों की भाषा को नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बच्चे की भाषाई क्षमता के आकलन का सही तरीका यह नहीं है। बच्चे की भाषाई क्षमता के आकलन का सही तरीका यह नहीं है। कौन सा विकल्प हमारा यहाँ पे सही होता है? डी, पेपर पेंसिल आकलन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये सभी बच्चे का व्यक्तिगत आकलन, सामूहिक आकलन, उनके स्व आकलन द्वारा बच्चों की भाषाई क्षमता का आकलन, ये तरीका सही है और उचित भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण कौन सा है?
ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है विद्यार्थियों को अभिव्यक्त की पूरी आज़ादी देना। ठीक है, तो जो छात्र है जिस भाषा को सीखता है उसी भाषा के माध्यम से अपनी अभिव्यक्ति भी करता है, तो इसलिए ज़रूरी है कि उसको अभिव्यक्ति की आज़ादी होनी चाहिए। ठीक है, और जहाँ पे अभिव्यक्ति की आज़ादी होगी ऐसी कक्षा का माहौल क्या होता है, आदर्श होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बालक की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए, यह मानना है किसका? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता बी, महात्मा गांधी का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उन्होंने ही मातृभाषा पर विशेष जोर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने से तात्पर्य है। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीख, यहाँ पे भाषा सिखाने से तात्पर्य है, क्योंकि विकल्प में सिखाने से ही मतलब निकल रहा है। प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से तात्पर्य है। ऑप्शन हमारा सही होता है डी, भाषा का प्रयोग सिखाना। ठीक है, भाषा का प्रयोग सिखाना, प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने से यही तात्पर्य है, न कि पूरे व्याकरण से उसे लैस कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम क्या होना चाहिए? अभी मैंने बताया, बच्चे की मातृभाषा होनी चाहिए। समाज और परिवार के बीच वो अपनी मातृभाषा में ही बात करता है, तो इसीलिए उसे मातृभाषा में ही शिक्षा दी जाए जिससे कि वो अपने विचार व्यक्त कर सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा वो ग्रहण भी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बच्चे प्रारंभ से ही क्या होते हैं? बच्चे प्रारंभ से ही, ये सभी क्वेश्चन जितने मैंने लिए हैं आपके एग्जाम में पूछे हुए हैं, तो फ्रेंड्स आप सभी लोग वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, एनर्जी मिलती है, और फिर ये भी पता चलता है ना, लाइक का बटन प्रेस रहता है तो ये वीडियो दूसरों के लिए कितना रिलेवेंट है। तो ऑप्शन हमारे यहाँ पे कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, बहुभाषिक होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तकों का निर्माण करते समय आप किस बिंदु पर विशेष ध्यान देंगे? ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है हिंदी भाषा के वैविध्यपूर्ण रूप शामिल हों। प्राथमिक स्तर की पाठ्यपुस्तकों का निर्माण करते समय हिंदी भाषा के विभिन्न अलग-अलग रूप के सम्मेलन पर हम विशेष ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाम्स्की के अनुसार कौन सा कथन सही है? चाम्स्की के अनुसार कौन सा कथन सही है?
ऑप्शन हमारा सही होता है डी, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। ये विचार चॉम्स्की का है। बच्चों में एक नैसर्गिक क्षमता होती है जिसके अनुसार उसमें भाषा सीखने की अपने आप ग्राह्यता आ जाती है स्वतः। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा सीखने की कौन सी विधि मातृभाषा को मध्यस्थ बनाए बिना दूसरी भाषा को सीखने में सहायक होती है? कौन सा ऑप्शन सही होता है? ऑप्शन यहाँ पे सही होता है डी, प्रत्यक्ष विधि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा का अस्तित्व एवं विकास फिल इन द ब्लैंक के बाहर नहीं हो सकता। भाषा सीखने में ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? भा, भाषा का अस्तित्व एवं विकास किसके बाहर नहीं हो सकता? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है सी, समाज के बाहर नहीं हो सकता। किसी भाषा का विकास और पोषण समाज में ही होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाषा संरक्षण, भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के प्रमुख अंग होते हैं। भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के प्रमुख अंग होते हैं कौन से? कितने? ऑप्शन हमारा सही होता है दो। भाषा संरचना में अपेक्षित भाषा के दो प्रमुख अंग होते हैं। कौन कौन सा? पहला होता है लिखित, दूसरा होता है मौखिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगभग यहाँ पे देखिएगा, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। लगभग दो साल के बच्चे, लगभग दो साल के बच्चे तार वाली भाषा, जिसे हम क्या कहते हैं, टेलीग्राफिक स्पीच, टेलीग्राफिक स्पीच का प्रयोग करते हैं। तार वाली भाषा का क्या अर्थ है? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है डी, मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया विशेषण आदि दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति। ठीक है, यहाँ पे तार वाली भाषा का अर्थ है मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया विशेषण आदि दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति। इस आयु वर्ग के बच्चे प्राय वाक्य संरचना में निपुण नहीं होते और इसके बदले वे मात्र कुछ मुख्य शब्दों का उच्चारण कर अपनी मतलब जो उनका उद्देश्य होता है वो व्यक्त करने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो ये होती है टेलीग्राफिक स्पीच। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती? निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है बी, भाषा का व्याकरण सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
यहाँ पे पूरे आपके हो जाते हैं पूरे थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट। आपके कितने स्कोर हुए आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, ठीक है। चलते हैं आज के सवाल की तरफ। आप सभी का सवाल आज का कौन सा है? तो यहाँ पे आज का सवाल आप सभी के लिए, भाषा कौशलों में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? भाषा कौशलों में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? विकल्प आप सभी के सामने है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप कितना स्कोर कर पाए हैं और आपको क्वेश्चन कैसे लगे, हमेशा की तरह फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और याद रखिएगा आपकी लाइव क्लासेस साढ़े आठ बजे और मॉर्निंग में सात बजे, दोनों टाइमिंग आप लोग याद रखिएगा बिल्कुल भी, चाहे नोटिफिकेशन जाए या ना जाए आप लोग चैनल पे आ जाइएगा, ठीक है। और तैयारी ज़ोर शोर से शुरू कर दीजिए, ठीक। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलती है। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.